नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज सेंटर पर आप सभी का स्वागत है। महाराष्ट्र के राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari के एक बयान से महाराष्ट्र की राजनीति में तूफान खड़ा हो गया है। दरअसल राज्यपाल ने एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि अगर मुंबई से गुजरातियों और राजस्थानियों को हटा दिया जाए तो शहर के पास ना तो पैसे रहेंगे और ना ही वित्तीय राजधानी का तमगा। उन्होंने यह बयान मुंबई के पश्चिमी उपनगर Andheri में एक चौक के नामकरण समारोह को संबोधित करते हुए दिया। राज्यपाल ने अपने बयान पर विवाद खड़ा होने पर सफाई तो दे दी है, लेकिन विपक्ष ने उन पर जोरदार हमला बोल दिया है। यही नहीं, राज्य सरकार ने भी उनके इस बयान से किनारा कर लिया है। आइए आपको पहले दिखाते हैं राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari ने क्या बयान दिया, फिर आपको बताएंगे कि उन्होंने विवाद खड़ा होने पर क्या स्पष्टीकरण दिया है।
लोगों से कहता हूं महाराष्ट्र में कि भाई महाराष्ट्र में विशेष करके मुंबई, ठाणे, यहां से गुजरातियों को निकाल दो और राजस्थानियों को निकाल दो तो तुम्हारे यहाँ कोई पैसे बचेगा ही नहीं। ये राजधानी जो है, जो कहलाती है आर्थिक राजधानी, आर्थिक राजधानी कहलाएगी नहीं।
कांग्रेस समेत विपक्षी दलों ने राज्यपाल के इस बयान की निंदा की है और उनसे माफी की मांग की है। इस बीच राजभवन की ओर से जारी विज्ञप्ति में कहा गया है कि कोश्यारी ने मुंबई को देश की वित्तीय राजधानी बनाने में राजस्थानी मारवाड़ियों और गुजराती समुदाय के योगदान की प्रशंसा की थी। कोश्यारी ने विवाद बढ़ने के बाद जो बयान जारी किया है उसमें उन्होंने कहा है कि मुंबई महाराष्ट्र की शान है, यह देश की आर्थिक राजधानी भी है। मुझे गर्व है कि मुझे एक राज्यपाल के रूप में छत्रपति शिवाजी महाराज की भूमि और मराठी लोगों की सेवा करने का अवसर मिला। उन्होंने कहा कि इस वजह से मैंने बहुत कम समय में मराठी भाषा सीखने की कोशिश भी की। राज्यपाल ने कहा कि कल राजस्थानी समाज के कार्यक्रम में मैंने जो बयान दिया उसमें मेरा मराठी आदमी को कम करके आंकने का कोई इरादा नहीं था। उन्होंने कहा, मैंने केवल गुजराती और राजस्थानी मंडलों द्वारा व्यापार में किए गए योगदान पर बात की। लेकिन राज्यपाल के स्पष्टीकरण के बावजूद महाराष्ट्र में उनके खिलाफ प्रदर्शन शुरू हो गए हैं। शिवसेना, कांग्रेस, एमएनएस के नेताओं ने इस बयान को मराठी गौरव को आहत करने वाला बताया है। शिवसेना सांसद संजय राउत ने तो राज्यपाल के इस्तीफे तक की मांग कर डाली है। राज्यपाल कोश्यारी के भाषण को ट्विटर पर शेयर करते हुए संजय राउत ने कहा है कि राज्यपाल के कहने का मतलब है कि महाराष्ट्र और मराठी लोग भिखारी हैं। मुख्यमंत्री शिंदे, क्या आप सुन रहे हैं? अगर आपका स्वाभिमान है तो राज्यपाल का इस्तीफा मांगें। वहीं कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने भी महाराष्ट्र के राज्यपाल पर हमला बोला है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा है कि इनका नाम कोश्यारी है, लेकिन एक गवर्नर के तौर पर जो बोलते हैं और जो करते हैं उसमें थोड़ी भी होशियारी नहीं होती। ये कुर्सी पर सिर्फ इसलिए बैठे हैं क्योंकि हम दो के आदेश का निष्ठापूर्वक पालन करते हैं। वहीं शिवसेना नेता प्रियंका चतुर्वेदी ने कहा है कि यह महाराष्ट्र और Marathi Manoos के लोगों की कड़ी मेहनत का अपमान है, जिन्होंने राज्य को देश का अग्रणी राज्य बनाने के लिए दिन रात मेहनत की है। उन्होंने कहा कि राज्यपाल को तुरंत माफी मांगनी चाहिए, ऐसा नहीं करने पर हम उन्हें बदलने की मांग करेंगे।
इस बीच मुंबई बीजेपी नेता आशीष शेलार ने भी राज्यपाल के बयान से असहमति जताई है और एमएनएस नेता राज ठाकरे ने भी राज्यपाल के बयान को मराठियों और महाराष्ट्र का अपमान बताया है। इस बीच महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र Fadnavis ने भी राज्यपाल के बयान से असहमति जताते हुए कहा है कि महाराष्ट्र के निर्माण और विकास में सबसे ज्यादा श्रेय मराठी व्यक्ति को जाता है। उन्होंने कहा है कि इंडस्ट्री की दुनिया में भी मराठी लोग ग्लोबल लीडर हैं। उन्होंने कहा कि हम माननीय राज्यपाल के बयान से सहमत नहीं हैं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।